हरो दोस्तो वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल टेक्नो टम्स दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको गूगल ट्रांसलेट एप के बारे में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ दोस्तो गूगल ट्रांसलेट एप पर अब किसी भी टेक्स को हिंदी, इंग्लिश, गुजराती में कन्वर्ट करके आपकी मनपसंद लेंग्वेज में पढ़ सकते हो दोस्तो वो कैसे करते हैं वो जानने के लिए आपको इस वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक देखना होगा क्योंकि वीडियो में आगे आपको दूसरे भी बहुत सारे तरीके बताने वाला हूँ गूगल ट्रांसलेट के जिससे आप अपने टेक्स को फोटो से भी या बोल कर भी कन्वर्ट कर सकते हो तो इस वीडियो को बिना स्किप करें, एंड तक देखें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन को प्रेस कर दे जिससे आगे भी आपको ऐसे ही नए वीडियोज मिलते रहें तब हम वीडियो को स्टार्ट करते। सबसे पहले अगर आपको नहीं पता गूगल ट्रांसलेट क्या है तो आपको प्ले स्टोर पर से गूगल ट्रांसलेट लिखना है और आपको ये वाले एप को डाउनलोट करलना है। ये एप आपके किसी भी टेक्स को हिंदी को इंगलिश में, इंगलिश को हिंदी में और बहुत सारी अलग-अलग लेंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकता है, इंस्टॉल करने के बाद आपको एपको ओपन कर लेना है, अब जैसे ही एपको ओपन करोगे, यहाँ पर आपको जैसे ही लिखते जाओगे, वो नीचे, आपके टेक्स को हिंदी में या आपको जीस भी लेंग्वेज में कनवर्ट करना है, वो आप कर सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो, यह जो मैंने ऊपर इंगलिश में लिखा है, वो यहाँ पर नीचे हिंदी में कनवर्ट करके आ सकते हो खेलो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल तकनीकी शर्तों में आपका स्वागत है इसके जो दूसरा फीचर है उसमें आपको यहाँ पर एंटर टैक्स के नीचे एक पेस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आप कुछ भी कॉपी करके इजीली पेस्ट कर सकते हो और उसी के नीचे आपका जो हिंदी ट्रांसलेट करके वो भी आसानी से आ जाएगा और स्पीकर का यूज करके आप इसे प्रणाउंच भी करवा सकते हो अब जो इसका तीसरा फीचर है यहाँ पर आपको नीचे राइट साइड में कैमेरे का ओप्शन मिलेगा इस कैमेरे के ओ वर्जन मिल जाएगा जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे इस पर ऊपर रखा है यहां पर आपको यह तुरंत इंग्लीश से हिंदी में ट्रांसफर करके बता रहा है ऐसे आप किसी भी लेंग्वेज में इससे ट्रांसफर कर सकते हैं पर हिंदी पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको बहुत सारे options भी लेंगे यहाँ से आप easily किसी भी language में इसे translate कर सकते हो यहाँ पर आप देख सकते हो आप मैंने गुजराती में कर दिया है यहाँ पर English से गुजराती में आसानी से transfer translate हो रहा है यह दोस्तों यह इसका तीसरा function का अब इसका जो चौता function है यहाँ पर आपको नीचे left side में conversation वाला option मिलेगा आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो वह आपका जो आपने अभी जो इसमें बोला है वह speaker ने अपने आप translate करके गुजराती में आपको यहाँ पर convert करके दे दिया है तो यह दोस्तों इसका चौता फीचर्स था इस तरीके से आप किसी भी language को English to गुजराती या आप किसी भी language में आसानी से convert कर सकते हो दोस्तों यहाँ अगर आपने वीडियो देख लिए और आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे जिससे आगे भी आपको ऐसे ह नई वीडियो मिलते रहे